Hello everyone welcome to Sarkaari Hut once again तो इस वीडियो में जो है हम लोग एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाले हैं, जो कि एम्स के एमएससी कोर्सेज से रिलेटेड है। तो जिस किसी ने भी AIIMS MSc Courses का एंट्रेंस एग्जाम दिया था 2022 सेशन के लिए तो उनकी काउंसलिंग जो है अभी ऑनगोइंग है। और कल जो है ओपन राउंड की काउंसलिंग के लिए नोटिफिकेशन ऑफिशियली एम्स की तरफ से रिलीज कर दिया गया है। ऑलरेडी जो है एमएससी कोर्सेज के लिए, चाहे वो नर्सिंग हो, बायोटेक हो या फिर अदर कोर्सेज हो, तो उनका जो फर्स्ट और सेकंड राउंड ऑफ काउंसलिंग है वो कंप्लीट हो चुका है। और सेकंड राउंड कंप्लीट होने के बाद जो वैकेंट सीट्स बची हैं उसकी सीट मैट्रिक्स भी आ चुकी है। और उसके बाद जो राउंड कंडक्ट होगा वो ओपन राउंड ऑफ काउंसलिंग है, ठीक है। तो उसके लिए आपको फिजिकली दिल्ली जाके उसके लिए काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। क्या क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जो आपको फॉलो करने हैं अगर आप ओपन राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने का सोच रहे हो, ठीक है। तो ये जो नोटिफिकेशन है हम लोग कंप्लीट डिस्कस करने वाले हैं। बाकी जो डिमांड ड्राफ्ट है उसके रिगार्डिंग जो भी आपके डाउट्स हैं तो at the end of the video सारे डाउट्स आपके इसके रिगार्डिंग क्लियर हो जाएँगे। और फिर भी अगर आपको कोई डाउट होता है या आपको ओपन राउंड की काउंसलिंग से रिलेटेड कुछ भी पूछना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो मैंने कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ है, ठीक है। तो ये यहाँ पर देख सकते हो आप, नोटिस की डेट है ट्वेंटी थर्ड सितंबर 2022, कल का नोटिस है। और यहाँ पर लिखा है open round offline counselling for MSc courses और master in biotechnology and MSc nursing, ठीक है। तो जो भी मास्टर्स कोर्सेज हैं, एमएससी कोर्सेज हैं, उन सभी की ओपन राउंड की काउंसलिंग के लिए जो कि ऑफलाइन मोड में होगी उसका नोटिस आपके सामने है, ठीक है। और ये जो काउंसलिंग है ये ट्वेंटी एट्थ ऑफ सितंबर को कंडक्ट होगी। The open round offline uh, seat allocation for vacant seats of AIIMS New Delhi and other AIIMS Rishikesh, Jodhpur, Bhubaneswar, Patna, Bhopal, Gorakhpur and Nagpur for MSc Nursing or MSc or Master in Biotechnology courses will be held uh, on 28 September 2022 at 8:30 AM in conference first floor teaching block AIIMS New Delhi, ठीक है। तो आपको यहाँ पर लोकेशन दे दी गई है 28 सितंबर को मॉर्निंग में आपको साढ़े आठ बजे रिपोर्ट कर देना है। वहां पे साढ़े आठ बजे से स्टार्ट हो जाएगी। इसका मतलब आप ये सोच के चलो कि आपको एट ओ क्लॉक तक वहां पर पहुंच जाना है, जो ये लोकेशन दी गई है, ठीक है। एम्स न्यू दिल्ली में जाना है, टीचिंग ब्लॉक है, ठीक है, और टीचिंग ब्लॉक का जो फर्स्ट फ्लोर है वहां पर आपको पहुंचकर फिजिकली अपियर होना है, ठीक है। और 28 सितंबर डेट आप सभी याद रखना, और 8 बजे तक आप पहुंच जाना क्योंकि 8:30 से जो प्रोसीजर है वो स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद है the details of vacant seats of MSc courses after completion of second round of online seat allocation process that is up to 24 September 2022 are as under, ठीक है। तो ओपन राउंड की काउंसलिंग के लिए जो है ये आपकी सीट मैट्रिक्स सीट मैट्रिक्स दी गई है। तो MSc courses seat position for open round, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सीट मैट्रिक्स मेरे सामने है और यहाँ पर अगर आपके लायक सीट हो तभी आप पार्टिसिपेट करना, जबरदस्ती पार्टिसिपेट करने की जरूरत नहीं है। और पहली चीज ये है कि ओपन राउंड की काउंसलिंग में कैंडिडेट सभी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ वो कैंडिडेट्स पार्टिसिपेट कर सकते हैं जिसका रिजल्ट में नाम आया था। आप सभी को पता होगा जब आपका रिजल्ट डिक्लेयर हुआ होगा एमएससी कोर्सेज के लिए, चाहे वो एमएससी नर्सिंग हो, चाहे वो बायोटेक हो या फिर और कोई अदर कोर्स हो एमएससी का, तो उसका जब रिजल्ट डिक्लेयर होता है तो वो जो रिजल्ट की पीडीएफ थी, अगर आपका नेम उसमें शामिल है तभी आप जो है काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हो, अदरवाइज नहीं कर सकते। अब ऐसा नहीं है कि अगर किसी के जो है फाइव मार्क्स आए हैं, ठीक है, सपोज आउट ऑफ हंड्रेड आपके फाइव मार्क्स आ रहे हैं तो आप ओपन राउंड के लिए एलिजिबल हो जाओगे, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो रिजल्ट की पीडीएफ में जिस कैंडिडेट का नाम है सिर्फ वो ही ओपन राउंड के काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकता है। तो इसलिए अगर आपको रीचेक करना हो तो आप वो जो रिजल्ट की पीडीएफ है वेबसाइट पर ऑलरेडी पड़ी हुई है, तो आप उसको डाउनलोड करके एक बार ये जरूर वेरीफाई कर लें, उसके बाद ही आप ओपन राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने का सोचें, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे मेडिकल बायोकेमिस्ट्री में एसटी कैटेगरी की एक सीट है, ठीक है। तो आप बायोकेमिस्ट्री में जब एसटी कैटेगरी की एक सीट है तो यहाँ पर अनरिजर्व्ड ओबीसी, एससी और ईडब्ल्यूएस का कैंडिडेट पार्टिसिपेट नहीं कर सकता, ठीक है। अब आप ये चीज समझ लो, अगर कहीं पर भी किसी भी कोर्स में अनरिजर्व कैटेगरी की सीट खाली पड़ी है तो उस सीट के लिए सभी कैटेगरी के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि चाहे वो जनरल का हो, चाहे वो ओबीसी का हो, चाहे वो ईडब्ल्यूएस का हो, चाहे वो एससी का हो, चाहे वो एसटी का हो। लेकिन अदर देन जनरल कैटेगरी, यानी कि अगर अनरिजर्व कैटेगरी के अलावा किसी कैटेगरी की सीट वेकेंट है तो उस कैटेगरी में सिर्फ वही कैटेगरी का स्टूडेंट जो है अप्लाई कर सकता है जिसकी सीट वैकेंट होगी। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो फर्स्ट में मेडिकल बायोकेमिस्ट्री में एसटी कैटेगरी एक, एक सीट वैकेंट है, तो सिर्फ एसटी कैटेगरी का कैंडिडेट ही इसके लिए एलिजिबल है, ना ओबीसी का है, ना ईडब्ल्यूएस का है, ना एससी का है, ना अनरिजर्व का है। बाकी अनरिजर्व के केस में सभी जो कैंडिडेट्स हैं वो एलिजिबल होंगे, ठीक है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो सेकंड लास्ट इसमें जो दे रखा है न्यूक्लियर मेडिसिन टेक्नोलॉजी, तो इसमें दो सीट्स जो है वो अनरिजर्व कैटेगरी की हैं, दो ओबीसी की हैं, दो एससी की हैं, एसटी की सीट नहीं है, ईडब्ल्यूएस की नहीं है। लेकिन एसटी और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर अनरिजर्व कैटेगरी से दो सीट्स खाली हैं, ठीक है। तो ये चीज जो है आपको क्लियर होनी चाहिए कि अनरिजर्व की अगर सीट खाली होगी तो कोई भी कैटेगरी का कैंडिडेट उसके लिए एलिजिबल होगा, लेकिन अदर देन अनरिजर्व कैटेगरी की अगर कोई सीट खाली है तो उसके लिए सिर्फ वही कैंडिडेट एलिजिबल होगा जिस कैटेगरी की वो सीट है, ठीक है। तो ये डाउट आपको क्लियर होना चाहिए। बाकी सीट मैट्रिक्स आप अपने हिसाब से देख लो, ठीक है। आपको लगता है if you are eligible then आप जो है पार्टिसिपेट कर सकते हो। उसके बाद ये जो मास्टर इन बायोटेक्नोलॉजी कोर्स है उसमें भी सीट्स, सीट पोजीशन यहाँ पर दी गई है। और उसके बाद एमएससी कोर्सेज के लिए जैसे कि मेडिकल एनाटॉमी हो गया और मेडिकल फिजियोलॉजी हो गया, तो उनकी सीट मैट्रिक्स भी यहाँ पर आपके सामने है। उसके बाद MSc courses seat position for open round जैसे कि इसके लिए है, ये नागपुर के लिए, ठीक है। ये जो ऊपर के एम्स थे, ये सबसे पहला एम्स न्यू दिल्ली था, ठीक है। उसके बाद आपका एम्स दिल्ली था, मतलब दोबारा से एम्स दिल्ली था जो कि मास्टर इन बायोटेक्नोलॉजी के लिए। उसके बाद एम्स गोरखपुर है और उसके बाद एम्स नागपुर है, ठीक है।
अब यहाँ पर लिखा है कि MSc nursing vacant seat position after completing of second round of online seat allocation process will be displayed on 26 September 2022। तो जो एमएससी कोर्सेज की जो वैकेंट सीट पोजीशन है ओपन राउंड के लिए, वो अभी इन्होंने अपलोड नहीं करी है क्योंकि 26 सितंबर तक शायद उनके एडमिशंस होने हैं। तो 26 सितंबर तक सेकंड राउंड की जब एमएससी नर्सिंग के एडमिशंस कंप्लीट हो जाएंगे तो 26 सितंबर को वेबसाइट पर जो है एमएससी नर्सिंग की जो भी वैकेंट सीट पोजीशन होगी for open round of counselling वो अपलोड कर दी जाएगी। लेकिन आप सभी को जो आ, मतलब रिपोर्ट करना है वो 28 को ही करना होगा ओपन राउंड की काउंसलिंग के लिए, चाहे वो एमएससी नर्सिंग के कैंडिडेट्स ही क्यों ना हो, ठीक है। उसके बाद है other terms and condition for open round are as under, तो इनको समझना काफी ज्यादा जरूरी है। प्रोसेस ऑफ काउंसलिंग देख लेते हैं। Any seats falling vacant in any MSc courses by way of seat surrender और resignation till 26 September up to 1 PM will be added to these seats and will be open will be available for open counselling, ठीक है। तो कैंडिडेट्स के पास मतलब ऑप्शन होगा सीट को सरेंडर करने का 26 सितंबर को दोपहर एक बजे तक, ठीक है। अगर वो कर देते हैं तो वो सीट इसमें ऐड हो जाएगी आपकी सीट मैट्रिक्स में और एक नई सीट मैट्रिक्स पब्लिश होगी वेबसाइट पे। Therefore, the number of seats indicated against each department or category is provisional and may vary at the time of counseling. ठीक है, तो चाहे वो एमएससी नर्सिंग की हो या एमएससी कोर्सेज में से कोई भी, जो अभी हमने ऊपर देखे जैसे बायोटेक हो गया, एनाटॉमी हो गया, फिजियोलॉजी हो गया, तो किसी भी कोर्स में सभी के पास अभी तक टाइम होगा 26 सितंबर तक। अगर कोई सीट अपनी सरेंडर कर देता है तो वो सीट इसमें ऐड हो जाएगी जो भी उस पर्टिकुलर कोर्स की होगी। बाकी एमएससी नर्सिंग की जो वेकेंट सीट है वो 26 सितंबर को पब्लिश कर दी जाएंगे, ठीक है। उसके बाद है the allocation of seats will be made strictly as per rank और merit of candidates in the entrance examination and rest of the terms and conditions और eligibility as mentioned in the prospectus, ठीक है। तो ये तो पता ही होगा कि रैंक और मेरिट के अकॉर्डिंग आपको मिलेगी। The candidates have to register themselves online on the AIIMS website that is AIIMS exams dot A C dot in, ठीक है, will be effective from twenty third September 2022 to 26 September 2022 up to 11 PM to appear in offline open round of seat allocation to be held on 28 September 2022, ठीक है। तो अब आप ये समझ लो कि क्या बोलते हैं, ये जो आपको मतलब अगर आपको ऑफलाइन काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है सपोज इन केस, तो आपको जो है सबसे पहले उसका ऑनलाइन एक रजिस्ट्रेशन करना होगा। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जब आप कर लोगे तभी आप वहां जाके ऑफलाइन रिपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने का जो टाइम इन्होंने दे रखा है वो ट्वेंटी थर्ड सितंबर से ट्वेंटी सिक्स सितंबर का दे रखा है। अब ट्वेंटी सिक्स सितंबर को रात में ग्यारह बजे तक इन्होंने टाइम दिया है आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का। क्यों दिया है ग्यारह बजे तक? क्योंकि ट्वेंटी सिक्स सितंबर को ही एमएससी नर्सिंग की जो वैकेंट सीट्स होंगी उनके बारे में डिटेल्स आ जाएगी वेबसाइट पे। तो ट्वेंटी सिक्स सितंबर को जो एमएससी नर्सिंग वाले कैंडिडेट्स हैं उनको पहले चेक करना होगा कि उनके लिए सीट्स वहां पर है या नहीं है, उसके बाद ही जो है वो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे ओपन राउंड की काउंसलिंग के लिए, ठीक है। और बाकी अगर कोई सीट और ऐड हो जाती है, जैसे कि इसमें बोला है कि छब्बीस सितंबर 2022 तक जो है दोपहर में एक बजे तक कोई भी कैंडिडेट अपनी सीट को सरेंडर कर सकता है जो एमएससी कोर्सेज में जिसमें, जिसने एडमिशन ले लिया है ऑलरेडी। तो अगर वो भी ऐसा करता है तो वो वाली सीट जो है वो भी ऐड हो जाएगी आपकी न्यू वाली सीट मैट्रिक्स में, ठीक है। तो दोपहर एक बजे तक ये सारा काम हो जाएगा। उसके बाद रात में ग्यारह बजे तक का आपके पास टाइम होगा, दोपहर एक बजे से लेकर रात के ग्यारह बजे तक एक नई सीट पोजीशन के बाद उसको चेक करने के बाद कि आप जो है ओपन राउंड की काउंसलिंग के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन अपना कर सकें, ठीक है। उसके बाद लिखा है एमएससी कोर्सेज और master in biotechnology candidates who register themselves will report on 28 September at 8:30 AM in conference hall first floor teaching block, ठीक है। तो ये मैंने बता दिया। और उसके बाद लिखा है कि MSc nursing candidates who register themselves will report 8:30 AM at will report 8:30 AM at 10:30 AM in conference hall first floor teaching, ठीक है। यहाँ पर मेरे को थोड़ा सा डाउट है क्योंकि इन्होंने ये 8:30 एम टू या तो ये होगा कि साढ़े आठ से साढ़े दस के बीच में रिपोर्ट करना है, लेकिन आपको भी जो एमएससी नर्सिंग के कैंडिडेट्स हैं उनको भी 28 सितंबर को करना होगा रिपोर्ट, ठीक है। बाकी यहाँ पर ऐसा कुछ क्लियर नहीं लिखा है तो 28 सितंबर को ही करना होगा। उसके बाद नेक्स्ट चीज जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि on demand draft of an amount of rupees twenty five thousand should be made in favour of director AIIMS New Delhi to show at the time of verification to participate in open round of seat allocation. Those who have not made the demand draft shall not be allowed to participate, ठीक है। तो डिमांड ड्राफ्ट कंपलसरी है सबके लिए जो भी ओपन राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं, ठीक है। तो आपको जो है पच्चीस हजार रुपए का एक डिमांड ड्राफ्ट बनवाना होगा। आज फोर्थ सैटरडे है, आज बैंक क्लोज है, कल संडे है, आ, कल संडे को भी बैंक क्लोज है, तो परसों यानी कि 26 सितंबर को जो है आप अपना डिमांड ड्राफ्ट बनवा सकते हो, ठीक है। तो वो आपको अपने जो भी आपका नियरेस्ट बैंक है जहां पर भी हो आप, वहां से आप किसी भी बैंक से अपना डिमांड ड्राफ्ट बनवा लेना। और डिमांड ड्राफ्ट में जो नाम आएगा वो यहाँ पर लिखा हुआ है director AIIMS comma New Delhi, ठीक है। तो इस नाम पे जो है आपका डिमांड ड्राफ्ट बनेगा, क्लियर है। उसके बाद है the list of candidates who have qualified that is have secured minimum cut off percentage और above is available on AIIMS website, ठीक है। वाइड रिजल्ट नोटिफिकेशन, तो ये मैंने आपको बता दिया कि रिजल्ट जो आपका डिक्लेयर किया गया था एम्स की तरफ से, वो जो पीडीएफ थी उसमें जिसका नाम होगा सिर्फ वही कैंडिडेट्स एलिजिबल होंगे, ठीक है, ओपन राउंड की काउंसलिंग के लिए। उसके बाद लिखा है the candidate has to produce demand draft of rupees twenty five thousand along with all original certificates of qualification, that is admit card, 10th passing और birth certificate showing his या her date of birth, degree provisional passing certificate from any recognised university with 60% marks for general OBC EWS candidates and 55% marks for SC ST candidates or mark sheets of the qualifying examination or registration slip generated for open round. ठीक है, uh, and proof of belonging to SC, ST, OBC, EWS along with a set of self attested copies of the all the certificates. ठीक है, तो देखो पच्चीस हजार का जो डिमांड ड्राफ्ट है वो आपको लेकर जाना होगा और बाकी आपके जो भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको वहां पर लेके जाने पड़ेंगे, क्योंकि जब आप 28 सितंबर को वहां पर रिपोर्ट करोगे तो आपका जो एडमिशन होना होगा वो तुरंत वहां पर एडमिशन हो जाएगा और आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स होंगे वो सबमिट कर लिए जाएंगे।
तो यहाँ पर जितने भी डॉक्यूमेंट्स लिखे हुए हैं वो सब आपको लेकर जाने हैं, ठीक है। जैसे कि आपकी टेंथ का पासिंग सर्टिफिकेट, या फिर अगर टेंथ का पासिंग सर्टिफिकेट नहीं लेके जा रहे तो बर्थ सर्टिफिकेट ले जा सकते हो। क्यों ले जाना है? आपकी डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ के लिए, ठीक है। उसके बाद आपकी जो भी डिग्री वगैरह है, जो भी आपने उससे पहले कोर्स कर रखा है, जो क्वालिफाइंग डिग्री है उस वो आपको लेके जानी है, और आपका जो कैटेगरी सर्टिफिकेट है वो आपको लेके जाना है, ठीक है। तो ये सब चीजें यहाँ पर लिखी हैं, आप एक बार देख लेना। और रजिस्ट्रेशन स्लिप जो है वो ओपन राउंड की, जब आप अपना रजिस्ट्रेशन कर लोगे तब जनरेट हो जाएगी। अब ओपन राउंड की जो काउंसलिंग है उसका जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है वो आपको खुद से अपने पोर्टल पे जाके लॉगिन जब आप करोगे, जैसे आप अभी तक लॉगिन कर रहे थे काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए, तो वैसे ही आप लॉगिन करोगे और वहाँ पर आपको एक ऑप्शन शो कर देगा ओपन राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने का। तो वहाँ से उस पर क्लिक करके अपनी जो भी डिटेल्स वगैरह डालनी होंगी वो आप सारी मेंशन कर देना, ठीक है। और बाकी कोई प्रॉब्लम आएगी तो मैंने आपको बता दिया, आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, ओके। उसके बाद है relevant degree of certificate of the recognised university showing fulfilment of eligibility, proof of passing the qualifying examination on और बिफोर थर्टी फर्स्ट जुलाई 2022। तो 31 जुलाई 2022 से पहले पहले आपकी जो डिग्री है वो कंप्लीट हो जानी चाहिए। इससे पहले की, यानी कि अगर आप एमएससी नर्सिंग कर रहे हो तो बीएससी नर्सिंग की डिग्री इससे पहले पहले आपकी कंप्लीट होनी चाहिए। With requisite percentage of marks and subjects following failing which, which their performance on the basis of entrance examination will not be considered, ठीक है। तो जो मिनिमम परसेंटेज इन्होंने दी है, जैसे कि 60% मार्क्स आपकी डिग्री में होनी चाहिए जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए, बाकी 55 होनी चाहिए एससी एसटी के लिए। तो ये क्राइटेरिया आपका फुलफिल होना चाहिए, तभी आपको वहाँ पर एडमिशन दिया जाएगा। Candidates will not be allowed to attend open seat allocation without the production of required original document with demand draft. तो अगर डीडी पच्चीस हजार का नहीं लेकर जाते हो और साथ में सारे अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स नहीं लेके जाते हो तो आपको एडमिशन नहीं दिया जाएगा, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि वहाँ पर जाके फोटोकॉपी ले जाओ, तो फोटोकॉपी तो एक सेट रखना ही है आपको पूरा कंप्लीट, जो आपको सेल्फ अटेस्ट करके रखना है। बाकी ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको ओरिजिनल फॉर्म में भी वहाँ दिखाने पड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद है selected candidates who do not join the allotted seat shall be subjected to a penalty of rupees one lakh along with forfeiture of demand of rupees twenty five thousand. तो अगर सपोज ओपन राउंड की काउंसलिंग में आपको सीट मिल जाती है, उसके बाद आपका प्लान होता है कि मुझे एडमिशन नहीं लेना है यहाँ पर, मतलब एडमिशन ले लिया और उसके बाद कोर्स को ज्वाइन नहीं करते हो, तो वो जो पच्चीस हजार रुपए का डिमांड ड्राफ्ट है वो तो आपका जाएगा ही जाएगा, साथ में आपको वन, वन लाख रुपीज की पेनाल्टी फिर से पे करनी पड़ेगी। तो इसलिए अगर एडमिशन लेने जा रहे हो तो ये सब चीजें आप अच्छे से समझ लेना, ठीक है। उसके बाद है no authorise representative will be allowed to attend the open counselling, ठीक है। तो इसका मतलब मुझे नहीं पता है क्या लिखा है कि no authorise representative will be allowed to, अच्छा ऐसा कुछ हो सकता है कि मतलब आप अगर अपनी काउंसलिंग के लिए जा रहे हो तो आपको खुद ही जाना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि कोई दूसरा जो पर्सन है वो चला जाए, ठीक है। Failure to bring valid caste certificate shall make the candidates ineligible for the, uh, purpose of allotment of seat in OBC और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, ठीक है। तो वही है कि अगर आप अपने कैटेगरी का सर्टिफिकेट नहीं लेके जाओगे तो आपको जो है सीट नहीं दी जाएगी, तो इसलिए ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाने ही पड़ेंगे। और उसके बाद है those candidates who are found not eligible for OBC और EWS seat on the basis of verification of respective certificate shall be treated as UR. तो अगर किसी का ओबीसी ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट, अ, क्राइटेरिया से मैच नहीं कर रहा होगा तो उनको फिर यूआर कैटेगरी में रखा जाएगा। अगर वो एलिजिबल हो पाएँगे यूआर कैटेगरी के लिए तो उनको सीट मिल जाएगी, अदरवाइज नहीं मिलेगी, ठीक है।
और उसके बाद है on the day of open seat allocation for first UR seat allocation will be done and UR seat allocation is over, EW seat allocation will be done followed by OB, OBC, SC, ST, ठीक है। तो सबसे पहले जब सीट एलोकेशन होगा तो उसमें यूआर की सीट्स के लिए होगा पहले, उसके बाद जो है ईडब्ल्यूएस के लिए होगा, उसके बाद ओबीसी का होगा, उसके बाद एससी कैटेगरी की सीट्स का होगा, उसके बाद एसटी कैटेगरी का सीट्स होगा। अब यहाँ पर कुछ नॉर्म्स लिखे हुए हैं कि अगर कोई ईडब्ल्यूएस सीट जो है वो वैकेंट रह जाती है तो वो जो है सब यूआर कैटेगरी में डाल दी जाएँगी। अगर कोई ओबीसी कैटेगरी वैकेंट रह जाती है तो वो सब यूआर यूआर कैटेगरी में डाल दी जाएँगी, ठीक है। और एससी एसटी के कंपेरिजन, एससी एसटी के केस में जो है if any SC seats remain vacant these will be transfer to ST and vice versa. तो अगर एससी की सीट खाली रह जाएँगी तो उसको एसटी कैटेगरी में डाल दिया जाएगा और एसटी कैटेगरी की सीट खाली रह जाएँगी तो उनको एससी कैटेगरी में डाल दिया जाएगा। ऐसे यहाँ पर मेंशन किया गया। All SC ST seats which remain vacant after such transfer will also be transfer to UR. अब ऐसा करने के बाद कि एससी कैटेगरी की सीट अगर वैकेंट रह गई तो उसको एसटी में डाल दिया और एसटी कैटेगरी की अगर कोई सीट वैकेंट रह गई तो उसको एससी में डाल दिया। ये करने के बाद भी अगर वो सीटें खाली रह जाती है फिर उनको यूआर में डाला जाएगा, ठीक है। और उसके बाद है thus UR candidates will be called again in case any OBC SC ST seats remain vacant. तो यही है कि अगर एससी एसटी की सीट, अ, मान लो कि लास्ट में जो है यूआर में आ गई तो फिर से यूआर के कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा काउंसलिंग के लिए, ठीक है। मतलब उसी दिन बुलाया जाएगा, इसलिए आपको सुबह से शाम तक वहीं पर रहना पड़ेगा, तो उस हिसाब से अपनी प्रिपरेशन करके जाना वहाँ पर, ठीक है। और जब तक ये मतलब फाइनली ओवर नहीं हो जाता तब तक ये सब चीजें चलती रहेंगी, ठीक है। In case seat is not available, not available in any category, SC, ST, OBC, NCL, EWS and candidate of the same category apply for course, they shall be treated as UR subject, uh, UR subject to fulfillment of eligibility of UR. ठीक है, तो अगर कोई सीट इनके लिए खाली नहीं है पर्टिकुलरली, ये मैंने आपको बता दिया था, तो उनको यूआर से सीट मिल सकती है, ठीक है। Candidate must note that no separate intimation will be sent for the offline seat allocation, ठीक है। तो उनको अलग से कोई जो है लेटर वगैरह नहीं भेजा जाएगा, आपको खुद ही जाके, अ, वहाँ पर पार्टिसिपेट करना होगा, अपनी सारी डिटेल्स जो है वहाँ पर सबमिट करनी होंगी, ठीक है। तो ये आपकी कंप्लीट डिटेल्स ही ओपन राउंड की सीट एलोकेशन से रिलेटेड। आई होप सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। फिर भी कोई डाउट अगर रह जाता है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम का जो लिंक है कमेंट सेक्शन में मैंने पिन किया हुआ है। तो अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर सकते हो और बेल आइकन को प्रेस कर सकते हो। Okay, so thank you and have a nice day.